जय श्री श्याम दोस्तों, कैसे हैं आप सब। स्वागत करती हूँ एक बार फिर से आप सबका अपने चैनल पर। देखिए आज फिर से हम बनाएंगे श्याम बाबा जी के लिए एक Festival Dress। इसको बनाना बहुत ही आसान है, बिल्कुल कम मटेरियल से मैंने इसको रेडी किया है। देखिए सिर्फ एक ही फैब्रिक और एक ये लेस, इसकी हेल्प से मैंने इसको बनाया है। तो अगर आप बिगनर हैं तो आप भी बड़ी आसानी से इस ड्रेस को बनाकर अपने श्याम बाबा जी को तैयार कर सकते हैं। आगे इतने सारे फेस्टिवल्स आने वाले हैं, शरद पूर्णिमा आने वाली है, तो इस तरह से वाइट ड्रेस बनाकर आप शरद पूर्णिमा के दिन भी बाबा जी को तैयार कर सकते हैं। आगे दिवाली है, दशहरा है, काफ़ी फेस्टिवल हैं हमारे आगे, तो इस तरह से हम ड्रेस बनाकर घर पर आसानी से बाबा जी को तैयार कर सकते हैं। ये देखिए, तो इस तरह से मैंने पटका सेट कर दिया है, मैचिंग की पगड़ी भी बनाई है और सिर्फ एक लेस का इस्तेमाल मैंने किया है और पगड़ी पर मैंने मोर पंख लगा दिया है। तो आप इस तरह से किसी भी डेकोरेटिव आइटम से और इसको और भी हैवी कर सकते हैं। तो इस तरह से हमारे श्याम बाबा जी की पोशाक बनकर तैयार है और बिल्कुल आसानी से ये बन जाती है, कोई ज़्यादा एक्स्ट्रा काम नहीं करना इसमें, सिर्फ दस मिनट में बनकर ये तैयार हो जाती है। तो चलिए देख लेते हैं इस ड्रेस को मैंने कैसे बनाया है। ये देखिए, इसको बनाने के लिए मैंने ये एम्ब्रॉयडरी वाला फैब्रिक लिया है वाइट कलर में। विड्थ मैंने इसकी फाइव इंच और लेंथ मैंने इस फैब्रिक की रखी है ट्वेंटी नाइन इंच। ये देखिए, और सेम विड्थ और लेंथ का मैंने अस्तर का फैब्रिक लिया है। तो हम अपने मेन फैब्रिक की सीधी साइड अस्तर को इस तरह से सेट करके रखेंगे और सिर्फ एक तरफ से मैं इसको सिलाई से अटैच करूँगी। ये देखिए मैंने कर दिया है। फिर हम इसको अच्छे से इस तरह से पलट लेंगे और पलट कर एक बार इसको अच्छे से सेट कर लेंगे। सेट करने के बाद देखिए मैंने दोनों तरफ सिलाई लगा दी है और साइड से, विड्थ वाली साइड से मैंने इसको नहीं सिला है क्योंकि वहाँ मैं टिश्यू रिबन से लॉक करूँगी। अब मैंने ये मल्टी कलर की मिरर वाली लेस ली है। ये देखिए बड़ी आसानी से ये लेस मिल जाती है मार्केट में। तो इस तरह से मैंने सिलाई के साथ उसको भी अटैच कर दिया है। अब मैं साइड में टिश्यू रिबन लगाऊंगी। ये देखिए हाफ इंच चौड़ा है ये टिश्यू रिबन। इससे इस तरह से हम दोनों साइड को लॉक कर लेंगे। ये देखिए मैंने लॉक कर लिया है दोनों तरफ से। अब हम प्लीट्स डालेंगे। ये देखिए बड़ी बड़ी और चौड़ी चौड़ी प्लीट्स हमने इसमें डालनी है फैब्रिक में, क्योंकि फैब्रिक हमारा काफ़ी हैवी है और नीचे से लेस भी हैवी है, तो बड़ी बड़ी प्लीट्स इसमें डलेंगी। ये देखिए इस तरह से तकरीबन डेढ़ इंच की दूरी से मैं फैब्रिक को उठा रही हूँ और इस तरह से अपनी प्लेट्स को सेट कर रहे हैं। ये देखिए बहुत आसान है, एक बार आप करेंगे तो बड़ी आसानी से ये होती चली जाएंगी। ये देखिए इस तरह से हम अपने पूरे फैब्रिक में प्लेट्स को लगा कर लेंगे।
ये देखिए मैंने पूरे ही फैब्रिक में प्लेट्स लगा ली हैं और लगाने के बाद ये ऊपर से हमारा तकरीबन फाइव इंच रेडी हुआ है। ये देखिए पाँच इंच रेडी है हमारा। तो इस तरह से अब हम अपनी सभी प्लेट्स को पकड़कर एक बार इसको सेट कर लेंगे। आप चाहें तो बैक साइड से इसको एक बार आयरन कर लें। ये देखिए अब हम ऊपर से इसको लॉक करेंगे। इसके लिए मैंने सेम टिश्यू रिबन लिया है। इसको इस तरह से फोल्ड करेंगे। देखिए इतनी दूरी पर हम इसको खाली सिलेंगे जो बांधने के काम आएगा, और उसके बाद हम इसको इस तरह से फैब्रिक के अंदर डालते हुए सिल देंगे और एंड में भी हम इतना इसको खाली छोड़ देंगे। तो चलिए मैं ये कर लेती हूँ, फिर दिखाती हूँ आपको। ये देखिए मैंने इसको सिल लिया है इस तरह से और ये इस तरह से पीछे की तरफ बन जाएगा। तो हमारा ये वाला पार्ट तैयार है। अब हम पटका तैयार कर लेते हैं। इसके लिए देखिए ये जो मैंने फैब्रिक लिया है इसकी <clears throat> लेंथ मैंने रखी है साढ़े बारह इंच और विड्थ रखी है थ्री इंच। इसको हम इस तरह से फोल्ड करेंगे और एक बार हम इसको इस तरह से लेंथ वाइज फोल्ड करेंगे और इस पर हम थोड़ी सी शेप में कटिंग करेंगे। ये देखिए इस तरह से ऊपर से तकरीबन वन इंच पर मैंने निशान लगाया और तिरछे में इसको नीचे मिला दिया। देखिए मेज़र करती हूँ तो ये वन इंच है और नीचे से हमारा डेढ़ इंच है। अब हम इसको तिरछा कट कर लेंगे। देखिए मैंने कट कर लिया है। अब इसको खोलेंगे और चारों तरफ से टिश्यू रिबन से लॉक कर लेंगे। ये देखिए इस तरह से बड़ी आसानी से हो जाएगा ये हमारा। तो चलिए मैं कर लेती हूँ। देखिए मैंने लॉक कर लिया है तो हमारा पटका इस तरह से बन गया है। ये देखिए मैंने पगड़ी भी बना ली है। जैसे पटका तैयार किया था वैसे ही पगड़ी तैयार की है और गोलाई के बराबर इसको फोल्ड करके सेट कर लिया है और एक कलगी भी बनाई है टिश्यू रिबन के साथ। तो अब इन दोनों पर भी मैं लेस लगा लूँगी ताकि ये कुछ खाली खाली ना लगे। देखिए मैंने पटके पर और पगड़ी पर दोनों पर ही लेस लगा ली है। आप चाहे तो लेस को ग्लू गन से भी चिपका सकते हैं या फिर फेवी बॉन्ड करके भी आती है एक, उससे भी चिपका सकते हैं। ये देखिए इस तरह की होती है फेवी बॉन्ड, इससे ही मैंने पगड़ी पर इस लेस को चिपकाया है और पटके पर भी। तो इस तरह से हमारी ये ड्रेस बनकर तैयार है। पहनाकर मैंने इसको वीडियो के स्टार्टिंग में ही दिखा दिया था कितने सुंदर लग रहे हैं श्याम बाबा जी इस ड्रेस को पहनाकर। तो फ्रेंड्स इसको बनाना बड़ा ही आसान है, आपने देखा। तो आपको मेरी ये ड्रेस श्याम बाबा जी की कैसी लगी प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताना। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।